आज हम लोग LCM HCF chapter से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले जो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। इससे पहले का क्वेश्चन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन दिया गया है, यदि तीन संख्याओं का मौसम 36 है तथा उन संख्याओं के बीच इतना का अनुपात है तो वे संख्याएं हैं। देखिए जब ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो जो अनुपात में है उसको पहले लिख लेंगे हम लोग, और यहाँ पे HCF दिया गया है उसको लिख लेते हैं। HCF 36 है, तो ये तीनों का हम लोग को HCF निकालना होगा। तो तीनों का जब HCF निकालेंगे तो 1 आएगा, ठीक है, और 1 से इसको डिवाइड करेंगे, ठीक, तो इसको डिवाइड करेंगे तो इतना ही आएगा, और जितना आया हम लोग का इससे बस मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये तीनों से मल्टीप्लाई कर दीजिए और वही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। तो 29 को जब 36 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग का हो जाएगा 1044, और 39 को जब 36 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1404, और इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 1764, और यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। ये चीज़ याद रखिएगा, जब HCF दिया रहे तो जितना अनुपात में दिया गया संख्या है उसका HCF निकाल के डिवाइड करना है। तो इससे हम लोग डिवाइड करेंगे तो 1 आया, इससे अगर इसका HCF निकालेंगे तो 1 आया, और 1 से इसको डिवाइड करेंगे तो 36 ही आएगा। अगर मान लेते हैं यहाँ पे 2 आता तो 2 से इसको डिवाइड करते तो 18 आता, और उससे मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। इसमें दिया गया है ये सब संख्या है और महत्तम समावर्त्य भी बोला गया है, मतलब HCF। तो देखिए ऑप्शन हिट की मदद से हम लोग करेंगे, जिस ऑप्शन से ये चारों डिवाइड होगा वही हम लोग का आंसर होगा। तो 7 से डिवाइड करते हैं, देखिए 7 6 जा 42 डिवाइड हो रहा है, ये 7 का टेबल में ये भी हो रहा है। ये देखते हैं 7 1 जा 7, 2 बच गया, 7 4 जा 28 हो जा रहा है। फिर इससे देखेंगे तो 7 1 जा 7, 5 बचा, 7 8 जा 56, चारों डिवाइड हो गया। लेकिन और आगे हम लोग देख लेंगे, ठीक है। महत्तम समावर्त्य का मतलब होता है सबसे बड़ा से डिवाइड होना चाहिए। तो फिर 2 से देखेंगे तो 2 से देखिए ये चारों डिवाइड हो रहा है, ठीक है। फिर 14 से देखेंगे तो 14 6 जा 42, 14 का टेबल में 5 बार में 70, 14 का टेबल में 98 भी आता है और 126 भी। इसका मतलब हम लोग का आंसर 7 ना होके 14 हो जाएगा, क्योंकि महत्तम समावर्त्य भी बोला गया है HCF, तो बड़ा वाला हम लोग लेते हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा डायरेक्टली। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 23 में दिया गया है दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्त्य भी इतना है, तो मतलब LCM दिया गया हम लोग को 2310 तथा महत्तम समावर्त्य भी 30 है, मतलब HCF जो है वो 30 है। एक संख्या इतना है, एक संख्या का वैल्यू 210 है, तो दूसरी संख्या क्या होगी, दूसरी संख्या हम लोग को निकालना है, तो इसको x मान लेते हैं। अब फार्मूला हम लोग को पता है LCM into HCF is equal to पहला संख्या इंटू दूसरा संख्या, बस फार्मूला में इसको पुट करना है। तो अब लिखिए 2310 इंटू 30, और ये इधर आएगा तो डिवाइड में चल जाएगा, is equal to x, 0 0 cut गया। देखिए 3 का टेबल में 7 बार में 3 7 जा 21 होता है। अब 7 का टेबल में ये काटिए, 7 3 जा 21, बच गया 2, फिर 7 3 जा 21, एक 0 बच गया। तो x का वैल्यू हम लोग का 330 आया, x is equal to 330, यही हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर 24 में दिया गया है, यातायात बत्तियां क्रमशः 3 विभिन्न प्रतिच्छेद बिंदुओं पर क्रमशः इतना सेकंडों के अंतराल पर बजती है, इन तीनों को एक साथ इतना घंटे पर बदल दिया गया, तो आगामी परिवर्तन एक साथ कब होगा। देखिए जब ऐसा क्वेश्चन रहे, बत्ती का रहे घंटी का रहे, तो ऐसा रहेगा तो जो दिया गया रहेगा वैल्यू उसका हम लोग को LCM करना है। तो 24, 48 और 72 का LCM करना है। इसको हम लोग ट्रिक से करेंगे तो देखेंगे कि ये सबसे बड़ा कौन वाला है, तो सबसे बड़ा 72 है। अब बाकी दोनों से इसको काट के देखेंगे तो कट रहा है कि नहीं वो देखेंगे। तो देखिए 24 से ये कट जाएगा 72, तो इसको काट देंगे। अब 48 से ये नहीं कट रहा है तो नहीं कट रहा है तो इसका डबल करेंगे, मतलब 2 से मल्टीप्लाई, तो 2 2 जा 4, 2 7 जा 14, इतना हो रहा है। और इसका टेबल में 3 बार में ये आ जाता है तो ये कट जाएगा। तो LCM हम लोग का आया 144। बस इसको ऐड कर देना है इसमें। तो 144 जो आया ये इसमें देखिए क्या था, सेकंड में दिया गया था, तो ये सेकंड में आया, ठीक है। और यहाँ पे इसको ऐसे लिखा गया है, इसका मतलब है 9 घंटा सेकंड, ये घंटा है, ये घंटा है, ये मिनट है और ये सेकंड है, और ये हम लोग का आया सेकंड में। तो इसको हम लोग चेंज करेंगे, तो इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं मिनट में। सेकंड को जब मिनट में चेंज करते हैं तो 60 से डिवाइड करते हैं। अब देखिए 6 दूने 12 मतलब 120 सेकंड होगा। तो 120 सेकंड मतलब 60 से इसको डिवाइड करेंगे तो 6 दूने 12 मतलब 120 तक तो आएगा ही दो बार में, मतलब 2 मिनट आ गया। अब बचेगा हम लोग का कितना, 120 सेकंड हो गया ना, 2 मिनट मतलब 120 सेकंड। तो 120 सेकंड को 144 से माइनस करेंगे हम लोग तो 24 सेकंड बचेगा। तो सेकंड हम लोग इस साइड में लिखेंगे। अब इसको बस ऐड कर दीजिए तो 9 हो गया, 10 और 2 12 और 24 24 48, ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। इसका मतलब है 9:12 48 सेकंड में ये दोबारा दिखाई देगा ये सब बत्ती, ठीक है। तो यही हम लोगों का आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, 3 घंटियाँ क्रमशः 4 सेकंड, 6 सेकंड और 8 सेकंड के अंतराल में बजती है। जब ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो ये हम लोग का 24 के जैसा ही है, उसमें बत्ती था इसमें घंटी है। जब ऐसा रहेगा बत्ती या घंटी वाला तो LCM निकालेंगे। तो इसका LCM हम लोग डायरेक्ट करते हैं, ऐसे नहीं, 4 8 और 6 का। तो इसमें सबसे बड़ा ये है, अब बाकी दोनों कट जाना चाहिए। देखिए 4 का टेबल से ये कट जाएगा, 6 का से नहीं कट रहा है तो 8 को डबल करिए, मतलब 2 से मल्टीप्लाई 16। अब 6 का टेबल में 16 नहीं आएगा तो फिर इसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 3 जा हो जाएगा 24। अब देखिए 6 का टेबल में 24 आ रहा है, मतलब जो 24 है हम लोगों का वो हम लोग का LCM हो जाएगा। अब जो LCM आया वो किस में आएगा, देखिए यहाँ पे सेकंड रहेगा तो सेकंड में, मिनट रहेगा तो मिनट में। तो यहाँ पे सेकंड है, ये सेकंड में आया 24 सेकंड, ठीक है। तो 11 बजे ये यदि 11 बजे वे एक साथ बजती है तो दोबारा कितना बजे बजेगी, तो 11 बजे तो बजा था, तो मतलब 11:00 और इतना सेकंड, ठीक है, सेकंड भी 0 है तो इतना ये सेकंड के जगह पे हो जाएगा। तो 11:00 ऐसे 24 सेकंड, इतना हम लोग का आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आंसर में हम लोग देखते हैं तो देखिए 11:24, तो वही है 11 बजकर इतना लिखिए या फिर यहाँ पे 11:24, तो ऑप्शन ए हम लोग का हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 26 इसमें दिया गया है यदि एक घड़ी 12 बजाने में 22 सेकंड लेती है, ठीक है, एक घड़ी 12 बजाने में 22 सेकंड लेती है तो 6 बजाने में कितना समय लेगी। तो यहाँ पे जो 12 रहेगा इसमें एक कम कर दीजिए, मतलब 11 इक्वल टू 22 लिखेंगे, इसमें एक घटा के लिखेंगे। तो 6 बजने में बोला गया तो इसमें भी एक घटा देंगे तो हो जाएगा 5। अब इसका वैल्यू हम लोग निकाल लेते हैं, तो 22/11 और ये मल्टीप्लाई में चल जाएगा, तो ये 11 का टेबल में 2 बार में और 2 5 जा 10, तो यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 इसमें दिया गया है 4 घंटियाँ एक साथ बजने लगती है तब तथा बाद में क्रमानुसार 8, 9, 10 और 15 सेकंड के अंतराल में बजती है, तो डैश सेकंड के पश्चात पहली बार चारों घंटियाँ फिर एक साथ बजने लगेगी। देखिए घंटियाँ वाला क्वेश्चन है तो LCM कर देना है। और देखिए इसको हम दूसरा तरीका भी बताते हैं, या तो इसका LCM कर दीजिए आंसर आ जाएगा, 8, 9, 10 और 15 का LCM निकाल दीजिए, हम लोग का आंसर आ जाएगा, ठीक है। या फिर हम लोग ऑप्शन हिट से भी कर सकते हैं। इससे पिछले वाला जो क्वेश्चन था उसमें टाइम मेंशन किया हुआ था, उसमें 11 घंटा दिया गया था, 11 बजने के बाद कितना बजे बजेगा, वैसा इसमें कुछ नहीं दिया गया है। तो इसका देखिए या तो LCM करेंगे या फिर डायरेक्ट ऑप्शन देख के। तो देखिए ऑप्शन देख के कैसे करेंगे, ये चारों से जो डिवाइड हो जाएगा वही हम लोग का आंसर। तो देखिए 8 से ये डिवाइड हो रहा है कि नहीं, तो देखिए 8 से डिवाइड करने के लिए लास्ट 3 डिजिट हम लोग देखते हैं। तो देखिए 8 2 या 16, 2 बचेगा, नहीं कट रहा है ये, तो ये तो होगा ही नहीं। 8 का टेबल में इसको देखते हैं तो 8 4 जा 32 और बच गया 4, 8 5 जा 40, ये कट जा रहा है। 9 का टेबल में भी कट जाएगा, 9 4 जा 36, 10 का टेबल में भी कट जाएगा, लास्ट में 0 है इसीलिए। अब 15 का टेबल में भी ये कट जाएगा। 15 का टेबल से काटने के लिए हम लोग 5 और 3 से देखेंगे, इसको फैक्टर कर देंगे, फैक्टर करेंगे तो 15 को 5 और 3 हो जाएगा, इसको फैक्टर करेंगे तो 5 और 3 होगा। देखिए 3 से भी कट रहा है, ठीक है, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6 और 3 और 5 से भी कटेगा, 5 मतलब 0 है लास्ट में तो 5 से तो कटेगा ही। और जब 5 और 3 दोनों से कट रहा है तो इसका मतलब है ये 15 से भी कट जाएगा, तो चारों से ये कट गया तो हम लोग का आंसर बी हो जाएगा। या फिर जिसको ये समझ में नहीं आया वो उसका LCM निकाल देगा, आंसर इतना ही आएगा। अब आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 में दिया गया है दो संख्याओं में से एक संख्या इतना है, तो एक संख्या हम लोग लिख लिए 24, लॉसो दिया गया 48, ठीक है, मतलब LCM 48 तथा मौसो दिया गया 4, मतलब HCF जो है वो 4 है। तो दूसरा संख्या क्या है, तो दूसरा संख्या हम लोग मानते हैं x। हम लोग को फार्मूला पता है, पहला संख्या गुना दूसरा संख्या is equal to LCM into HCF होता है। बस इसको फार्मूला में पुट कर देना है। तो x is equal to 48 into 4 तो हो ही जाएगा, ये मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू के इस पार आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब देखिए 24 का टेबल में ये 2 बार में होता है और 2 4 जा 8, तो x is equal to 2 4 जा 8 और यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं। इसमें 4 घंटियाँ दिया गया है, ठीक है, इतना के अंतराल में बजना प्रारंभ करती है, तो एक साथ बजना प्रारंभ करती है, कितने मिनट बाद ये एक साथ फिर से बजेगी। तो ऐसा क्वेश्चन को हम लोग LCM कर देंगे, तो LCM कर देंगे तो हम लोग का आंसर आ जाएगा, या फिर डायरेक्ट ऑप्शन देख के करेंगे। देखिए यहाँ पे सेकंड दिया गया है तो इसे डिवाइड करिए, यहाँ पे 2 मिनट दिया गया है तो 2 मिनट मतलब होता है ये सब गलत दिया गया है, यहाँ पे सब में ऑप्शन में सेकंड होगा, ठीक है, ऑप्शन में सेकंड होगा सब में। अब देखिए इसमें सेकंड दिया गया तो इससे डिवाइड नहीं लग रहा है। इसको देखिए 3 का टेबल में ये लग जा रहा है, 4 का टेबल में भी लग जा रहा है, 5 का में भी लग जा रहा है। देखिए 5 का टेबल में लगने के लिए लास्ट 0 है तो 5 से लग जाएगा, और 8 से देखिए 8 1 जा 8 बच गया हम लोगों का 4, तो 8 5 जा 40, ये लग जा रहा है, तो ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। यहाँ पे सेकंड में है इसीलिए सेकंड में होगा, या तो यहाँ पे मिनट ले, यहाँ पे अगर मिनट रहता तो ये मिनट में आंसर होता है, ठीक है, सेकंड है तो यहाँ पे सेकंड होना चाहिए, तो हम लोग का आंसर बी हो जाएगा। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं। इसमें दिया गया 15, 30, 45, 60 और 75 का HCF। तो HCF जब हम लोग निकालते हैं तो छोटा वाला देखते हैं, तो छोटा इसमें ये है, और देखते हैं कि ये सबको काट रहा है कि नहीं। तो देखिए 15 से ये कट जाएगा, 15 से ये भी कट जाएगा 3 बार में, 15 4 जा 60 होता है और 15 5 जा 75, तो हम लोग का डायरेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 31 में दिया गया इतना का LCM। तो LCM निकालने में टाइम लगेगा, तो इसलिए हम लोग ऑप्शन देख के पता करेंगे, जो इस चारों को काट देगा वही हम लोग का आंसर। तो देखिए 8 से काट रहे हैं तो 8 से ये तो कटेगा, बाकी सब नहीं कट रहा है, ये कटेगा, ये दोनों नहीं कट रहा है तो ये होगा नहीं। 12 से देख रहे हैं तो ये कटेगा, बाकी नहीं कट रहा है। 16 से देखिए सिर्फ ये कट रहा है, तो ये तीनों जब नहीं हुआ तो हम लोग का आंसर हो जाएगा 48। अब देखिए इसको देखिए 4 से काटेंगे तो कट जाएगा, ठीक है, मतलब इस सब से काट के देखेंगे 4 2 जा 8 ये कट जाएगा, लेकिन देखिए 4 से ये कट जाएगा लेकिन इससे ये नहीं कटेगा। लेकिन ये देखिए 64 जो है, ठीक है, ये 48 जो है ये चारों से कट जाएगा, 4 का टेबल में भी है वो ये हो जाएगा, 8 का टेबल में भी ये हो जाएगा, 12 से भी हो जाएगा और 16 से भी हो जाएगा। तो डायरेक्टली हम लोग का आंसर डी हो जाएगा, या फिर इसका LCM निकालिए, दोनों में से जो तरीका ईजी लगे उसको करिए। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 32 में दिया गया है एक 6 centimetre into 42 centimetre into 45 centimetre माप वाले घनाभ को एक पूर्ण निश्चित संख्या वाले बराबर घन में काटा गया। देखिए ये सब घनाभ है और इसको हम लोग काट रहे हैं घन में, तो घनाभ को घन बना रहे हैं, तो घनों की कम से कम संभवत संख्या क्या है, मतलब जब घन बनाएंगे, ये सब घनाभ है, 3 गो घनाभ है, ये सब से जब हम लोग घन बनाएंगे तो कितना घन बनेगा। जब ऐसा क्वेश्चन रहे तो इसका हम लोग को HCF निकालना है, मतलब 6, 42 और 45 का HCF निकालना है। तो देखिए HCF निकालने के लिए हम लोग छोटा संख्या देखते हैं, तो तीनों में सबसे छोटा ये है। अब देखेंगे कि ये दो को काट रहा है कि नहीं, तो देखिए ये इसको काट रहा है, इसको नहीं काट रहा है, तो इसको फैक्टर करिए तो 3 2 जा 6 हो जाएगा। अब 3 से काट के देखिए, 3 से देखिए ये तीनों कट जा रहा है, तो हम लोग का HCF जो निकला वो 3। तो अब देखिए ये जो तीनों था, तीनों को उतारेंगे हम लोग, और जो HCF आया उसको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, 3 बार लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि आयतन हम लोग ऐसे करके निकालते हैं, तो इसका आयतन से हम लोग डिवाइड करते हैं, तो 3 का आयतन मतलब 3 का क्यूब, ठीक है। अब इससे इसको डिवाइड कर दीजिए, तो 3 का टेबल में ये 2 बार में, 3 का टेबल में ये देखिए काटिए, 3 1 जा 3, 1 बच गया, 3 4 जा 12, 3 का टेबल में ये 15 बार में। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, 2 इंटू 14 इंटू 15, जब इसको मल्टीप्लाई हम लोग करेंगे तो आ जाएगा हम लोग का 420, और यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। इसके कहने का मतलब था ये 3 3 से हम लोग मल्टी डिवाइड आखिर क्यों करेंगे, तो क्यूब पूछा गया है, घन पूछा गया है, कितना घन बनेगा। तो घन जो होता है, ठीक है, मान लीजिए ये घन है, ऐसा घन होता है। अब घन का हर एक साइड 3 होना चाहिए, तो ये जो 3 निकला इसका हर एक भुजा 3 3 3 होगा, तो घन का जो हम लोग आयतन निकालते हैं वो ए क्यूब होता है, इसीलिए इसको हम लोग 3 बार लिखे मल्टीप्लाई करके, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, इसमें दिया गया एक कमरे की लंबाई इतना, ठीक है, हम समझा रहे हैं सिर्फ, लंबाई है ये 40 और चौड़ाई 24 है, तो उस छड़ की लंबाई की आप बताइए जो कमरे की लंबाई की चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई को पूरा पूरा माप सके, लंबाई और चौड़ाई को पूरा पूरा माप सके, ठीक है। तो ऐसा जब क्वेश्चन रहेगा तो दोनों का हम लोग को HCF निकाल देना है, तो आंसर आ जाएगा, या फिर ऑप्शन को देख के हम लोग पता करेंगे, जिससे ये दोनों कटेगा वही आंसर। तो 18 से ये दोनों देखिए नहीं कट रहा है, 16 का टेबल में नहीं आ रहा है, 8 का टेबल में देखिए 8 5 जा 40, 8 3 जा 24 आ जा रहा है, और 14 का टेबल में नहीं आ रहा है, तो हम लोग का आंसर ये हो जाएगा, ये दोनों को काट रहा है, तो डायरेक्टली ये ऑप्शन देख के कर दिए, या फिर दोनों का HCF निकाल लीजिए तो भी 8 ही आएगा, ठीक है। ये दोनों का HCF मतलब 40 और 24 का जब HCF निकालेंगे तो 8 आएगा, और यही हम लोगों का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, इसमें दिया गया है एक 15 मीटर 17 सेंटीमीटर लंबा और 9 मीटर 2 सेंटीमीटर चौड़ा एक कमरा। तो देखिए एक कमरा है ऐसा, इसका लंबाई है 15 मीटर 17 सेंटीमीटर, तो मीटर को देखिए सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 1500 मीटर होगा, 1500 सेंटीमीटर और 17 सेंटीमीटर, 1517 सेंटीमीटर हो जाएगा ये। अब इसको हम लोग चेंज करेंगे, इतना मीटर चौड़ा है तो 9 मीटर चौड़ा है तो 9 मीटर में कितना 900 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर, मतलब 902 सेंटीमीटर हो जाएगा ये। दोनों को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिए, ये बन गया। अब बोल रहा है फर्श पर बराबर वर्गाकार टाइल से कम से कम कितनी लगेगी। इसमें हम लोग को फर्श मतलब इसका ज़मीन है, मान लीजिए ये कमरा है और इसका ज़मीन है ये, तो इसमें हम लोग को वर्गाकार टाइल्स लगाना है, तो वर्गाकार टाइल्स का लगाएंगे तो इसका क्षेत्रफल घेरेगा, तो हम लोग पहले इसका HCF निकालेंगे, ठीक है, इसका हम लोग HCF निकालेंगे। तो देखिए इसका हम लोग HCF अगर ट्रिक से जाएंगे तो बहुत ही ट्रिक भी पेचीदा हो जाएगा, ट्रिक से बनाना हार्ड हो जाएगा, इसीलिए बेसिक जानना भी जरूरी है। तो बेसिक से हम लोग करेंगे, ट्रिक हर जगह अप्लाई नहीं हो रहा है। देखिए तो इसको हम लोग करेंगे तो हो जाएगा 1 बार में 902, अब इससे इसको घटाइए तो हो जाएगा 615। फिर ये जो है यहाँ पे होगा, अब ये देखिए 1 बार में देखेंगे तो 615, अब इससे इसको माइनस करेंगे तो 12 से 5 घटेगा तो 7, और फिर ये 9, ये 9 हो गया, ठीक। इससे इसको घटाएंगे हम लोग तो आएगा 8, 9 से 1 घटेगा 8, फिर ये 8 से 6 घटेगा 2, फिर इसको यहाँ पे लिखिए। ऐसे करके हम लोग निकालते हैं। तो जब इसको 2 से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हो रहा है 574, 3 बार में ज़्यादा हो जा रहा है। 5 से 4 घटाएंगे 1, फिर इससे इसको घटाएंगे तो 41 हो रहा है, फिर इसको यहाँ पे लिखेंगे। अब 41 का टेबल में देखिए 7 बार में 287 आता है, तो हम लोग का जो HCF आया तो 41 आया। अब HCF आया, देखिए इसमें वर्गाकार टाइल्स, तो टाइल्स जब लगा रहे हैं तो माइंड में रखना है, टाइल्स लगाएंगे तो इसका क्या करेगा, इसका एरिया को कवर करेगा वो, तो मतलब टाइल्स का एरिया निकाल लेना है। तो इसका एक साइड ये निकल गया, 41 जो निकला ये वर्ग है, ठीक है, तो वर्ग का एक साइड 41 निकल गया, ठीक। बड़ा करके थोड़ा लिख देते हैं। तो ये वर्ग अगर मान लीजिए वर्ग निकल गया तो एक साइड 41, तो चारों साइड 41 होगा, ठीक है, वर्ग है। तो इसका हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे या फिर डायरेक्टली ऐसे करेंगे 902 मल्टीप्लाई 1517 जो था हम लोग का वो लिख दिए। अब इसको डिवाइड करना है इसका क्षेत्रफल से, तो इसका क्षेत्रफल जब निकालेंगे तो a into ए होता है, a into ए इतना हो जाएगा। अब इससे इसको काट देंगे हम लोग, तो काटेंगे तो 814 आएगा और यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, इसमें दिया गया वह छोटी से छोटी संख्या 500 में से घटाई जाए ताकि इतना से भाग देने पर शेष 3 बचे, ठीक है। जब ऐसा क्वेश्चन रहे तो हम लोग ऑप्शन हिट की मदद से करेंगे। तो छोटी संख्या इसमें से घटाई जाए, इतना में से घटाई जाए तो 8 है तो 8 घटा दीजिए, तो 500 में से 8 अगर घटा देंगे तो हम लोग का होगा 492 होगा। अब जो यहाँ पे शेषफल दिया हुआ रहता है, हम बताए थे इससे पहले पार्ट में कि एक शेषफल रहेगा तो माइनस कर देना है, तो इसको माइनस कर दीजिए 489। अब ये जो आया ये तीनों से कटना चाहिए, तो देखिए इससे कटेगा नहीं, ठीक, 5 से भी तो नहीं कटेगा क्योंकि लास्ट में 0 होता या 5 होता तो 5 से कटता, तो ये हम लोग का ऑप्शन नहीं होगा। अब ऑप्शन बी देखते हैं, तो 500 में से 17 को क्या करना होगा, छोटी से छोटी संख्या घटाई जाए, तो इसको घटाइए, तो 17 को इसमें घटा देंगे तो हम लोग का आ जाएगा 400, ठीक, 10 से 7 घटाएंगे तो 3, अब ये 9 से 1 घटाएंगे 8, इतना हुआ। अब 3 जो शेष बचेगा उसको भी हम लोग को फिर से घटाना है, तो इतना हो जाएगा। अब इसको ये सबसे कट जाना चाहिए, तो देखिए 4 का टेबल में ये कट जाएगा, 4 1 जा 4, 4 2 जा 8 कट जा रहा है। 5 का टेबल में भी कट जाएगा क्योंकि लास्ट में 0 है, और 6 का टेबल में भी कट जाएगा क्योंकि 6 का टेबल से काटने के लिए हम लोग देखिए 6 8 या 48 होता है, डायरेक्टली कट जाएगा। तो हम लोग का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और यही आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। जिसको ये वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.